हेलो एब्रीवन आज न्यू येर है ठीक है तो इस साल हम मैंने कम से कम मैंने ये रेजोलीशन लिये कि मैं कंसिस्टेंसी से इस चैनल पर वीडियो डालता रहूंगा कुछ ट्रिक्स कुछ मतलब कुछ फॉर्मुले इस के साथ हम साइन्स एंड मैंथ को इजी से इजी कर देंगे वैदर इट इस ग्लास सिख सेवन एट नाइन टेंथ और प्लस वन प्लस तू नॉन मेडिकल और मेडिकल सभी का कंटेंट आपको इस चैनल पर मिलेगा और आज मैं तो चीज स्टार्ट करने जा रहा हूँ यह जा रहा हूं इस अफ आई सीएसी इस इस बोर्ड का इस मैठ्स बुक इस मैठ्स बुक ओकी ओफ क्लास एट्थ सो चैप्टर इस लीनियर equations in one variable one variable ठीक है exercise for teen C start करने लगा हूँ exercise for teen C अच्छा चलो second sum second sum आगया exercise for teen C का second sum is 2x upon 3 2x upon 3 minus 3x upon 8 is equal to 7 by 12 चलो बुक गई साइड पे अब चलते हैं answer की तरफ अल्सेम बनाएं ठीक है यहाँ पे सीदा सीदा नजर आ रहा है this is 24 3x अब 24 3 8s आर so 2 8s आर 16x minus 8 3s आर 3 3s आर 9x is equal to 7 by 12 हान जी बताईये समर 16x 16x minus 9x will be 7x 7x upon 24 is equal to 7 by 12 अब क्या करेंगे cross multiply cross multiply कैसे करते हैं cross multiply cross multiply करने से सी सी 7x के साथ के साथ क्या आ गया multiply by 12 is equal to 7 into 24 अब x वाली टर्म को एक साइट पे रहने दो 7x is equal to 7 into 24 by 12 x के आएगा 7 into 24 by 12 और ये 7 नीचे into 7 7 or 7 कट 12 2s आर so x will be 2 हान जी बताईये पीचे से answer checker के is this the correct answer x is equal to 2 done so second sum is also done बिल्कुल easy exercise है कुछ पी नहीं है अपने आप कर सकते हैं सारे चलो अगला करते हैं ओके third sum biggest sum बस वैसे इसको complex बना दिया जाता होता कुछ नहीं है अब जैसे इसमें brackets ही brackets है x plus 2 फिर है x plus 3 दोनों multiply हो रहे हैं ठीक है अगर स्टेप बाइस चलेंगे तो कोई गलती नहीं होनी वाली हैं मैंने हमेशा से बताया है कौन सा स्टेप फॉलो गरना हैं बोर्ड mass तो सबसे पहले d आ रहा है so bracket solve करें सबसे पहले चलो bracket solve करते है bracket solve करने का भी एक सबसे easiest तरीक है यह x है ना इस x ने सबके साथ multiply होना है यह 2 है ना इसने सबके साथ multiply होना है so open करने के लिए क्या लिख देते हैं x bracket start x plus 3 क्योंकि इसने सब के साथ multiply होना है प्लस 2 इसने फिर इसके साथ multiply होना है x प्लस 3 प्लस अब फिर वही चीज़ x x-2 minus 3 x-2 इसको minus 2 x x plus 1 is equal to 0 अब सारी बैकेट्स खोलें बैकेट्स खोलते हैं तो क्या आएगा देखो x and x x square plus 3 x plus 2 x plus 6 देखे x and x x square x and 3 3 x 2 and x 2 x positive sign का positive आ गया था 2 and 3 2 3s are 6 positive plus x and x x square minus plus minus minus 2 x minus 3 x अब ये माइनस और माइनस और माइनस है क्या होगा plus 3 2s are 6 ठीक है माइनस 2 x square ये माइनस 2 x और x के साथ करके माइनस 2 x square हा गया और ये प्लस माइनस minus 2 x is equal to 0 ठीक है x अब इसके बाद ठीक है अब ये आ गया x square और ये 3 x 2 x 6 x square 2 x 3 x 6 माइनस 2 x square माइनस 2 x is equal to 0 चलो अब इसी थोड़ा और simplify करते है ठीक है पहले सारी square वाली terms ही गठी कर देते है x square done इसके बाद कौन सी है this plus x square done इसके बाद minus 2 x square ये भी done अब किठी करते है x वाली terms x वाली plus 3 x plus 2 x plus 5 x minus 2 x minus 3 x कितना आ गया minus 5 x और minus 2 x ये भी हो गया ये भी हो गया ये भी हो गया this is also done this is also done अब क्या रही है constant terms 6 plus 6 6 plus 6 is equal to 0 ठीक है ये ही है so इसके बाद क्या आएगा ये x square plus x square कितना हो जाता है 2 x square और 2 x square ये देखो ये 2 x square हो गया ना और यहाँ पे minus 2 x square है ये plus 5 minus 5 cutting plus 5 x minus 5 x बचा क्या minus 2 x plus 12 is equal to 0 ये भी cutting हो गई ठीक है अब सीदा सीदा answer क्या आ रहा है minus 2 x is equal to minus 12 minus or minus cut x is equal to 12 upon 2 2 6 सा 12 so x comes out to be 6 so this is correct answer check कर सकते है पीछे से एक बार so x will be 6 कितनी बड़ी statement थी सिरफ तीन स्टेप्स में answer आ गया ठीक है चले next चल अब next sum है fourth sum easy दिख रहा है देखने के इतना देखते हैं चल अब हमारे पास है fourth 1 by 10 minus 7 by x is equal to 35 चल देखते हैं solve करके पहले तो इसका LCM ले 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 लेते हैं LCM क्या आ गया 10 x 10 x जा उपर आ गया x minus x 10 जा तो minus 70 is equal to 35 upon 1 cross multiply करते क्या आ जाएगा 10x multiply by 35 is equal to x minus 70 ठीक है यही आ रहे है ना हाँ जी हाँ जी बिलकुल यह कितना हो गया 350x is equal to x minus 70 अब यहाँ पे 350x में से 1x minus कर देना यह बला x इदर आ जाएगा तो यहाँ पे बचेगा minus 70 यह कितना हो गया 349x is equal to minus 70 अच्छा तो अब इसको करके देखते हैं x की value x की value कितनी है x comes आउट तो बी minus 70 अपान 349 तो इस इस दी आंसर अम आ करेक्ट चेक कर लो एक बार x की value क्या आ रही है minus 70 अपान 349 ठीक है चले आगे नेक्स सम करते हैं 5th सम 5th है 13 x minus 4 minus 3 x minus 9 minus 5 x plus 4 is equal to 0 solve करें इसे अब ठीक है चलो सबसे पहले board mass again this board mass को याद रखना है मतलब कि bracket solve करनी है सबसे पहले so 13x minus 13 4s आर हान जी 13 4s आर बताईए 13 4s आर कितना होता है 52 minus 3x minus minus plus 3 9s आर 27 minus 5x minus 5 4s आर 20 यार एक तो मार करें ठीक है यह स्टेप समझ आ गया अब इसमें फिर से वही काम करना है पहले तो x वली टरम्स ही कठी करो 13x यह है यह है था 13x minus 3x minus 5x अब सारी constant terms minus 52 plus 27 minus 20 is equal to 0 ठीक है अच्छा था 13 में से 3 गए 10 10 में से 5 गए 5x आंसर यहां पे x का अच्छा इस इक्वल टू 5x इस इक्वल टू यह 52 इधर आके 52 minus 27 plus 20 ठीक है यह स्टेप क्योंकि माइनस है इधर आके positive 52 27 positive और negative minus 27 negative positive so 5x will be equal to 52 plus 20 कितने हो गए 62 72 72 में से 27 minus कर देते हैं कैसे यह देखो 72 27 minus कर रहा हूं 8 9 10 11 12 5 और यहां पे क्या बचा 6 6 में से 2 गए 4 45 ठीक है is equal to 45 5 x x is equal to 45 by 5 9 so x is equal to 9 ठीक है x is equal to 9 हां जी देख लीजी एक ब़र ठीक है x 9 आगया ठीक है चलो आज हमने ये 5 sums की है next 5 आप खुद try करो और next हम part 2 में discuss करेंगे और जाते जाते चैनल को subscribe जरूर करते जाना that is free of cost ठीक है और कोई भी problem हो इस चीज में तो आप comments में please एक problem type जरूर कर दीजिया करीज है चलो पाल करते में जरूर को आप जरूर को अजर, काई खूब तकर हिक here